नमश्कार दैनिक साथी के डिजिटल प्लाटफोर्म पर आपका स्वागत है गिर्ते लिंगानुपात को लेकर रेवाडी की ब्रांड एम्बिसिटर बनाई गई एक्टर मान्या सिंग ने कसा तंच बोली दुखता है दिल रेवाडी का हर्याना में ही नहीं देश में सबसे कम लिंगानुपात आट सो चुहत्तर दर्ज किया गया रेवाडी का लिंगानुपात जी हाँ और आपको बता दे कि वश 2017 में भी सबसे कम आट सो चोदा लिंगानुपात के साथ देश भर में शरमशार हो चुका है रेवाडी बोली जिस रेवाडी की एक बेटी एवरेस्ट फत्य करती है वहाँ पर बेटियों को जनम लेने तक के लिए करना पड़ रहा है संगर्श और आगे कहा कि एक बेटी सो लड़कों के बराबर युवाँ को हो ना होगा जागरुख और आपको बता दे कि यहाँ पर मान्या सिंग ने कहा कि रेवाडी के हर प्राइवेट वेस्टरकारी स्कूलों में विध्यार्तियों को करेंगे जाकरुख और इसी के चलते बुद्वार को रेवाडी के सबसे बड़े गवर्मेंट गर्स स्कूल में छात्राओं को सम्बोधित कर रही थी ब्रांड एम्बेसेडर मान्या सिंग बोली प्रधान मंत्री ने जिस मुहीम को शुरू किया वो हो गई थी गायब और आपको बता दे की रेवाडी हर्याना के सबसे कम लिंगा नुपार्त वाले जिलों में शामिल और आपको ये भी बता दे की 19 साल के उम्ब में 105 अवार्ड जीत चुकी है एक्टर मान्या सिंग तीन साल की उम्ब में डाउंस में जीता था पहला अवार्ड और अप महिला सचक्ती करण अभियान में जूटी पर कभी कभी इतना दिल दुखता है जब ये पता चलता है कि हमारे रेवाडी का लिंग अनुपार हर्याना में नहीं पूरे देश में सबसे कम है जहां पे एक लड़की एवरेस चड़ जाती है आज वहाँ हमारे रेवाडी हमारा हर्याना उसमें एक घर में एक बेटी को जन्म लेने के लिए भी लड़ना पड़ता है मैं तीन साल की थी जब मैंने अपना पहला अवार्ड लिया था डांस में आज मैं आप सबके बीच में यह ओ लड़की हो नहीं आज मैं आपके दिल से पूछने आई हो कुछ कैसा लगता है एक लड़की होने पर सिर्फ इतना ही कि यह बात यहां तक रह जाए या उस हर घर तक जाए जहां पर एक लड़की अपने माबापको आज भी समझा रही होगी कि मा मुझे एवरेस चड़ना है मा मुझे डांसर बनना है मा मुझे आक्टर बनना है मुझे आईस बनना है प्राइम मिनिस्टर बनना है लेकिन वो क्यों नहीं हो पत है पत है क्योंकि कही न कही हम अपनी ख्वाहिशों को दिल में दबा देते है हम सब कॉम्प्रमाइस कर लेते है सबने सुना होगा ना ये word compromise अरे ज़्यादा आवाज उची नहीं करते लड़की आवाज उची नहीं करते क्यों मैं तद हाड हूगी किसने बोला किसने आपको ये समझाया कि एक लड़की ये नहीं कर सकती एक लड़की वो नहीं कर सकती A girl can turn the pages of history लोग मुझसे बहुत बार पूचते हैं कि आप तो हर्याणा से हो और फिर समझ में आ जाता है कि कौन सा question हमाने वाला है Second question हमेशा यही होता है वहाँ तो लड़कीों का लिंग अनुपाद बहुत कम है सच बताओ मेरे पाद जवाब नहीं होता है क्योंकि यह बात इतनी चुपती है कि यह आज भी है एक मुहीम चालू की थी सरकार ने नरेंदर मोदी जी ने बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ और जब यह मुहीम स्राट हुई थी तब भी बहुत सारे समाजे कारे करता थे जो बहार आये थे लेकिन दुख इस बात का है कि वह मुहीम चालू होके एकदन से गायब हो गई और हम लोग बहुत जादा सैटिसफाइड हो गए अबाट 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 अजेंडर रेशो पर फिर सेच कहते न कि एक ढंका बचता है तो आज वही रंके ने हमें जगा दिया दुबारा कि हमारा जेंडर रेशो फिर से गिर चुका है और इस बार तो लीस्ट पे हम बॉट्रम टू में आ चुके है हमारा डिस्टिक रेवाडी बहुत दूख होता है इस बात को सुनकर और बहुत बहुत स्टार्टिंग से मैं ऐसा कुछ आउट ओप दा बॉक्स करना चाहती थी लेकि तूब अनेस जब तक आपको प्रशासन का साथ नहीं मिलेगा तो यसे मैं उनीस साल की कुछ जादा बड़ी एज नहीं है मेरी तो कही नहीं एक बैकबोन चाहिए थी जो बैकबोन मेरी अब डिजी सर बने उन्होंने मुझे खुद बुलाया और उन्होंने मुझे कहा कि बेड़ा तो जो करना चाहती है इस मुहीं के लिए तू कर और मैं आपके साथ हूँ और कल परसुई सर से बात हो रही थी और फिर हमने डिसाइड किया कि रिवाड़ी की जितने भी स्कूल है चाहिए वो प्राइवेट हो या गवोर्मेंट मैं वहाँ जाके लड़कियों में जो सेल्फ अवेर्नेस पर लेकरेट करना चाहती हूँ क्योंकि जो एक स्टूडेंट पावर है हमारे देश की वो बहुत स्ट्रॉंग है और यूथ इस दो फ्यूचर ऑफर कंट्री और कही न कहीं हमारा यूथ अलग भटकता जा रहा है तो मुझे उनको सबको लाइन पे लाना है और उनसे से एक क्वेस्टिन पूछना है क्योंकि अगर हमारे देश की हमारे डिस्टिक एक एक लड़की जागरूख होगी अबाउट जेंडर रेशो अफर डिस्टिक तो आइधिंग वो एक चेन बनता जाएगा और वो चेन कहीं ना कहीं पक्का से एक पतलाव लाएगा जो मैं भीलीव करती हूँ मैंने आप काफी छोटे थे जब से टीवी सीरिल्स में काम कर रहे हैं बहुत दुख होता है मैं अबने मामी बापा की सिंगल चायड हूँ एक सिंगल डॉटर हूँ और तीन साल की उम्र से मेरी माँ बापा ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है एक सो पांच अबोर्ट ऐसे ही नही आये बहुत मैनत है उसके पीछे और कही न कहीए एक सपोर्ट है जो सपोर्ट कोई मुसे छीन ही सकता वो सपोर्ट है मेरे माँ बाप का और कहिना कहीं इसा दोनों तरफ से होता है अगर मैं नहीं करना चाहती तो उनका सपोर्ट जायज नहीं था पर मैं भी करना चाहती थी आठ साल के मुड़ में मैंने अपना पहला शो किया था और एक्टर बनना आज भी लोगों को जायज नहीं है लड़कियों के लिए कि हिरोईन बनेगी क्या रख ऐसा नहीं है कला का शेतर है भगवान कला बहुत कम लोगों को गिफ्ट में देता है और हमारे स्कूल के भी इती बच्चियों में आज नर्त देखा उनके पैर जो थिरकते है ये पैर टेकनीक सिखने में हम लोगों को बहुत समय लग जाता है लेकिन जो उनकी ठाप आती है उस ठाप से ही